और इसी तरह से आप और अपने घर में थोड़ा परिवरतन लाना, विदेशी जो क्रीम पाउडर लिपिस्टिक है, नेल पॉलिश है, कॉस्मेटिक्स हैं, ये सब निकालो बाहर, फेर एन लवली, क्लियर सिल, क्लियर टोन, एरेस्मिक, इमामी, पॉंड्स, ये सब हटाओ, लवली का भाव मालूम है, 25 ग्राम है, 40 रुपए, 50 ग्राम, 80 रुपए, 100 ग्राम, 160 रुपए, 1 किलो, 1600 रुपए, अब 1600 रुपए किलो की क्रीम लगाओ मुह पे, उससे अच्छा 4 किलो बादाम खरीद के खाओ, अकल लगाओ ना अपने, अब 1600 रुपए किलो की क्रीम लगाओ, जिससे कुछ नहीं होने वाला, उससे अच्छा 4 किलो बादाम खरीद के खाओ, क्योंकि ये फेर एं लवली लगा के कोई गोरा नहीं हुआ आज तक, अगर हो जाता तो अफरीका वाले क्यों काले हैं, मैंने लगा के देखा था, एक भेंस को 4 साल फेर एं लवली अभी भी काली की काली ही है, दुनिया में कोई आदमी फेर एं लवली लगा के गोरा हुआ नहीं, और होने की दूर दूर तक संभावना नहीं, क्योंकि जो आदमी काला और गोरा होता है ना, उसका सिध्धानती लगे, हमारे खून में एक केमिकल होता, उसका नाम है मिलेनिन, जब मिलेनिन की मातरा बढ़ जाती है, तो शरीर काला पढ़ जाता है, जब मिलेनिन की मातरा कम हो जाती है, शरीर गोरा हो जाता है, और जब मिलेनिन की मातरा ना बढ़ती है, ना घटती है, सामन ने रहती है तो शरीर सांवला होता है हम सब इंदुस्तानी सांवले हैं क्योंकि मिलेनिन ना जादा है ना कम है और आदर शिस्थती यही होती है और जादा गोरा होने के चक्कर में मत फसो मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ हमारे देश के एक राश्रुपती थे डॉक्टर राधा कृष्णन सुना जब वो राश्रुपती बनने के बाद पहली बार लंदन गए तो अंग्रेज पत्रकारों ने उनको चिडाने के लिए एक सवाल पूछ लिया सवाल क्या पूछा डॉक्टर राधा कृष्णन से पूछा गया लंदन प्रेस कॉन्फरेंस में कि आप हिंदुस्तानी लोग काले क्यों होते है राधा कृष्णन जी ने इतना सुन्दर जवाब दिया वो आप सब को देना उन्होंने का हम हिंदुस्तानी काले नहीं होते कुछ और होते हैं तो उसने का क्या होते हैं तो उन्होंने कहानी सुनाई, उन्होंने का भगवान ने रोटी बनाई, भगवान जी ने रोटी बनाई, तो रोटी कच्ची रह गई, वो खा के तुम सब अंग्रेज पैदा हो गई, भगवान जी ने फिर एक रोटी बनाई, और वो जल गई, उसको खा के ये सब अफरी की पैदा हो गए और फिर भगवान जी ने एक तीसरी रोटी बनाई जो ना कच्ची रही ना जली बराबर सिकी उसको खाकर हम इंदुस्तानी पैदा हुए तो हम काले नहीं है सावले है और मैं आपको बताओं विज्ञान ने ये स्विकार कर लिया है आज कि सावले रंग की तवचा को कैंसर होने की संभावना सबसे कम होती है कारण क्या है खून में मिलेनिन की मात्रा सबसे परफेक्ट हमारी ही है इसलिए अपने सावले होने पे गर्व करो इसको हीन भावना से मत देखो और बार बार ध्यान करो कि शंकर जी सावले भगवान राम सावले श्री करशन सावले तो हम गोरे होके करेंगे क्या हम तो सावले ही अच्छे हैं और जब यह बात मन में बैठ जाए कि सावले अच्छे हैं तो फेर अन लवली की जरूरत क्या फेर हो क्योंकि वो तो गोरा बनने वाली क्रीम है हटाओ उसको 16 से रुपए किलो की फाल तू मैं तो यह फेर अन लवली क्लियर से क्लियर टो निरैस में कि मामी पॉंच यह सब हटाओ भर में से फिर आप बोलोगे जी कौन सी क्रीम लाएं कोई मतला हो आप जैसे हो बहुत अच्छे हो लगा नहीं है तो देशी गाय का घी चुपड लिया करो सबसे अच्छा उससे अच्छी कोई चीज है और नहीं तो जैसे हैं वैसे अच्छे हैं आप जिस बात का ध्यान रखो कि दुनिया में किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्तु की परीक्षा उसके शरीर के रंग से नहीं होती उसके काम से होती है उसके गुण से होती है उसके सुभाव से होती है हर व्यक्ति का व्यक्तित तो नापा जाता है गुण कर्म सुभाव से वो इस बात से नहीं नापा जाता है कितना गोरा है कोई नहीं कहता अप कोई मर जाता है हमारे देश में तो उसके बारे मैं आपस में चर्चा करते हैं कितना दै điềuू था कितना देशबक्त था कितना खाम करता था समाज का कभी यह सुना कोई कहता ओ क्या गोरा चिट्टा था मर गया वेचा कोई नहीं कहता तो अचा कर रंग याद नहीं करते गुण करम सुभाव याद किये जाते हैं तो गुण करम सुभाव अपने अच्छे बनाओ ये फेरेन लवली वगरा की जरूरत नहीं और माताओं बेहनों को जरूर समझाओ ये बार उनके दिमाट में ये बात लाओ मुझे इतना दुख है ये बात कहते हुए कि जब ये विग्यापन आता ना फेरेन लवली गोरेपन की क्रीम एक दिन समय आने पर भारत स्वाविमान की तरफ से इस विग्यापन के खिलाफ मुकदमा करना है सुप्रीम कोट में क्या मुकदमा करना है जब बार बार वो टीवी पर दिखाते ना फेरेन लवली गोरेपन की क्रीम एक हफ़ते में गोरापन आएगा पंदरह दिन में आएगा एक्कीस दिन में आएगा आप ट्यूब लाइट की तरह से जलने लगेंगे इतने गोरे हो जाएंगे जब ये विग्यापन बार बार आता है ना तो करोणों इस देश की काली मा बहन बेटियों के च्छाती पर आरी चलती है ये आप महसूस करने के कोशिश करो हमारा हिंदुस्तान तो आप जानते हैं 115 करोण का है 50 करोण माताएं बहने हैं इस देश में और उस 50 करोण माताओं बहनों में लगबग 40 से 45 करोण सांवली हैं या काली है उनके दिलों पे कटार चलती है आरी चलती है जब वो ये विग्यापन देखती है कि हाई रे हाई गोरे पन की क्रीम फेरें लग और उन माताओं बहनों को क्या लगता है कि गोरे होने से ही फिर जिंदगी संवरती है और मुझे इससे भी ज़्यादा तकलीफ है मैंने पेपर निउस पेपर की कटिंग काट के रखी है कई बहन बेटियों ने फासी लगा कर आत्मत्या कर ली क्योंकि उनकी शादी नहीं हुई काले पन के कारण सांवले पन के कारण तो फासी लगा के मर गए हमारे हिंदुस्तान में मा बहन बेटियों के व्यक्तित्त को रंग से नहीं ना पा गया कभी भी हमने उनके गुण कर्म सुभाव से ना पा है लेकिन ये विज्यापन जो आता है रोज फेर एल लवली गोरे पन का ये करोड़ा माताओं की छाती पर आरी चलाता है उनके दिल को चोट पहुचाता है उनकी तरफ से हमें मुकदमा करना है एक बार और इस कंपनी को कठगरे में खड़ा करना है कि तुम सिद्ध करो तुमारी क्रीम में ऐसा क्या है जो किसी को गोरा बना सकता है कुछ नहीं इसलिए दिमाग से निकाल दो ये सारी बकवास बात चीज़ें और भी करही है इस देश में जैसे फेर एल लवली बहुत लोग लगाते हैं कि गोरे पन की क्रीम में मैंने चार साल एक भैस को लगा के देखी है और ये जुनिया में कोई काला बोरा नहीं हो सकता जो काला है वो काला है जो गोरा है वो गोरा रंग नहीं बदलता करें हमने इस फेरे लवगी के खिलाब मुकत्मा किया अब अग्रा साइपोपकर उसमें हुम चीदे कंपनी आहीं हुए वो कैसे उकत्वा था था? मेरा एक दोस्त है बुरेयर था, इंजिनेरिंग में, तंधिन्याग्यूं का है वह बहुत खाला है, इतना खाला है, आपके घर में तबाय है है ना, उसको उल्टा करो इतना खालाहै अरग्छ मेरे साथ हॉस् तो बीस साल लगा जा अभी भी चिक्कट का लगा तो मैंने इसको समझने आगया उसने का अबस अबन फेरे लगा तो मैंने का तेरे पास इसका फेरे लगी करिदनी का जो बिल है बाउचरे वो मुझे बिल है तो उसने दे दे देh तो उसके आधार का मनेगे केस कर दिया मदरास ऐडोर्ट में वो मदरास में कहता है तो केस करना पाऊए if dad आपने इसमें क्या मिलाया है जो किसी व्यक्ति को काला है तो गोरा बना तो अच्छा ये बताओं ये बंती कैसे तो उनका सुर की चर्डी के तेल से आने से बनाते है अब भारत की करोड़ों माता है बहने ये सुर की चर्डी का तेल चेहरे दपोती और सोचती है बहुत सुंदर्ता फेर लग्दी में ने कृम पाउरे लेपिस्तिक में ने किसुंदर्ता गोरा चोट करना और सुबहाओ हैं आपका भूध अच्छा है तर अच्छा है सबहुत है कांग मैंचा है। आप मच लगए ने किछ रखी भ्रश्ट है। फिर आप बूलेंगे कौन सी क्रीम लगाए, कोई मच लगए। जैसे आपने बहुत अच्छा हँ. त्वचा हारी जैसी है, बहुत ही अच्छी है, इसमें क्रीम पाउडर लगा के इसको खराब में करिये, क्योंकि समी बैग्यानिक जो त्वचा रोग इसके हैं, वो ये कहते हैं, त्वचा को जितना ज़्यादा क्रमीकल्स लगाएंगे, उतनी खराब होता है, तो कुछ मत हैं, और ये कितनी महणी हैं तेरे लम आवगाई. पचीस ग्राम चादीस रुपए में है, पचास ग्राम असी रुपए में है, 100 ग्राम एक सो सा seize रुपई की है, झाल झाल